Hello students, how are you? आज की hindi कक्षा में आप सबका स्वागत है। अब सब बच्चे अपनी उत्थान hindi व्याकरण बुक और रफ कॉपी निकाल लीजिए। हमारा आज का टॉपिक है लिंग। बेटा, लिंग आपने पिछली कक्षा में भी पढ़ा है। लिंग टॉपिक पढ़ाने का हमारा उद्देश्य है सभी व्यक्तियों और वस्तुओं के ही और शी रूप अर्थात स्त्री और पुरुष रूप को जानना है। हाँ तो बेटा, लिंग पर विस्तार पूर्वक चर्चा करने से पहले हम शब्द और उनके चित्रों को देखेंगे। हाँ तो बेटा, चाचा, चाचा शब्द पुरुष जाति का बोध करा रहा है। उसके सामने लिखा चाची शब्द, चाची शब्द स्त्री जाति का बोध करा रहा है। नेक्स्ट, भाई, भाई शब्द पुरुष जाति का बोध करा रहा है और बहन, बहन शब्द स्त्री जाति का बोध करा रहा है। नेक्स्ट, मुर्गा ही जाति का बोध करा रहा है और मुर्गी शी जाति का बोध करा रही है। हाँ तो बच्चों, व्यक्तियों और प्राणियों के अतिरिक्त वस्तुएं भी स्त्री या पुरुष जाति के अंतर्गत आती हैं। जैसे एग्जाम्पल देखिए, ऐनक टूट गई है कि गया है? ऐनक टूट गई है, गया है तो नहीं ना लिखेंगे। तो बेटा ऐनक जो है वो किस जाति का बोध करा रही है? स्त्री जाति का। ताला खुल गया है कि गई है? गया है, खुल गई तो नहीं ना बोलेंगे। तो जो ताला है वह किस जाति का बोध करा रहा है? ताला शब्द पुरुष जाति का बोध करा रहा है। तो बच्चों, जो शब्द स्त्री जाति का बोध कराते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? स्त्रीलिंग। और जो पुरुष जाति का बोध कराते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? पुल्लिंग। तो बच्चों, इन उदाहरणों की सहायता से आपने पुरुष और स्त्री जाति के शब्दों के बारे में ज्ञान प्राप्त किया। हाँ तो बच्चों, सब बच्चे पार्ट नाइन लिंग पेज फिफ्टी फाइव निकाल लीजिए। लिंग, लिंग शब्द का अर्थ होता है चिन्ह। इसे हम english में जेंडर भी कहते हैं। शब्द के जिस रूप से स्त्री अथवा पुरुष जाति का बोध हो उसे क्या कहते हैं? लिंग। अब सबसे पहले चित्र पर आइए। अध्यापिका पढ़ा रही है।
दूसरे चित्र में अध्यापक पढ़ा रहे हैं। अध्यापिका शब्द संज्ञा का स्त्रीलिंग रूप है। अध्यापक शब्द संज्ञा का पुल्लिंग रूप है। तो बेटा एक बात याद रखना, अगर संज्ञा शब्द पुल्लिंग रूप में है तो उसकी क्रिया भी पुल्लिंग रूप में ही आएगी। अब यहाँ अध्यापक पढ़ा रहे हैं तो इसमें क्रिया भी पुल्लिंग रूप में ही आई है। नेक्स्ट देखिए, बालक देख रहा है, बालिका चढ़ रही है। बालक का स्त्रीलिंग रूप बालिका है। नेक्स्ट देखिए, लड़का पढ़ रहा है, लड़की लिख रही है। लड़का का स्त्रीलिंग रूप लड़की है। तो बच्चों, उपयुक्त वाक्यों में पुरुषवाचक और स्त्रीवाचक शब्द आए हैं, यही शब्द लिंग हैं। hindi भाषा में सभी संज्ञा के दो रूप होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। बच्चों, लिंग के कितने रूप होते हैं? दो। पुल्लिंग, जो शब्द पुरुष जाति का बोध कराते हैं उन्हें क्या कहते हैं? पुल्लिंग, जैसे दादा ही। जो शब्द स्त्री जाति का बोध कराते हैं उन्हें क्या कहते हैं? स्त्रीलिंग, जैसे दादी यानी शी. अब सब बच्चे मेरे साथ पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्द दोहराएंगे और अपनी कॉपी पर लिखेंगे। सबसे पहले पुल्लिंग। सबसे पहले बेटा क्या लिखेंगे? प को छोटा उ, आधा ल, पूरा ल, पर मात्रा आधे ल को ही छोटी ई की आएगी, ऊपर बिंदी ग, तो शब्द बना पुल्लिंग। नेक्स्ट स्त्रीलिंग, आधा स, त्र को बड़ी ई स्त्री, ल को छोटी ई, ऊपर बिंदी ग, स्त्रीलिंग। हाँ, तो बच्चों अपने ज्ञान में वृद्धि के लिए कि कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो सदैव पुल्लिंग रूप में ही रहते हैं और इसमें हमारी सहायता कौन करते हैं? क्रिया शब्द। सबसे पहले हम द्रव्य पदार्थों पर चर्चा करेंगे। द्रव्य मतलब लिक्विड, जैसे दूध, घी, तेल, मक्खन, शरबत आदि। ये किस रूप में है? पुल्लिंग। लेकिन चाय और लस्सी अपवाद है। अपवाद मतलब एक्सेप्शनल। दूध उबल रहा है और चाय के साथ क्रिया लगेगी, उबल रही है। शरीर के अंगों के नाम भी पुल्लिंग में ही बोले जाते हैं, जैसे सिर, माथा, मुंह, दांत आदि। मेरा सिर दुख रहा है।
तो ये किस रूप में आए? पुल्लिंग। दिनों के नाम भी बेटा किस रूप में बोले जाते हैं? पुल्लिंग। जैसे सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। कल सोमवार था, तो दिनों के नाम किसमें आए? पुल्लिंग। अंग्रेजी महीनों और देसी महीनों के नाम भी पुल्लिंग रूप में आते हैं। मार्च, अप्रैल, जून, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। मार्च के बाद अप्रैल आता है। चैत, बैसाख, जेठ, आषाढ़ आदि। चैत का महीना खत्म हो गया। तो बेटा ये कौन से शब्द हुए? पुल्लिंग। फलों के नाम जैसे सेब, केला, आम, अमरूद, पपीता आदि। बेटा ये किस रूप में है? पुल्लिंग। परंतु इसमें लीची अपवाद है। जैसे सेब खाया जाता है, लीची खाई जाती है। सभी देशों के नाम भी किसमें होते हैं? पुल्लिंग। भारत मुझे जान से भी प्यारा है और श्रीलंका इसका अपवाद है। श्रीलंका रावण की नगरी थी। समय बताने वाले शब्द भी प्रायः पुल्लिंग रूप में ही बोले जाते हैं, जैसे क्षण, सेकंड, मिनट, घंटा, पल, दिन, सप्ताह, माह, वर्ष, युग आदि। जैसे क्षण, एक एक क्षण कीमती होता है। ग्रहों के नाम जैसे सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, राहु, केतु आदि। हाँ, तो ग्रहों के नाम भी जो हैं वह किसमें आते हैं बेटा? पुल्लिंग। जैसे सूर्य, सूर्य निकला है और पृथ्वी अपवाद रूप है, पृथ्वी घूमती है, इसलिए पृथ्वी स्त्रीलिंग शब्द है। अनाजों के नाम भी प्रायः पुल्लिंग रूप में ही होती हैं, जैसे गेहूं, चावल, धान, चना आदि। अपवाद मक्की, ज्वार आदि। गेहूं महंगा हो गया और अपवाद में रूप में मक्की सस्ती है। धातुओं के नाम, धातुओं मतलब मेटल्स, जितनी भी धातुएं हैं वह पुल्लिंग में हैं, जैसे सोना, लोहा, पीतल आदि। और चांदी इसमें अपवाद है, जैसे सोना चमकता है, चांदी चमकती है। वृक्षों के नाम भी प्रायः पुल्लिंग रूप में ही होते हैं, जैसे नीम, पीपल, जामुन आदि। और इसमें अपवाद क्या है बच्चे? इमली। नीम का पेड़ अधिक घना नहीं होता है, इमली छायादार नहीं होती। तो इमली क्या है? कौन सा रूप है? स्त्रीलिंग। जितने भी पर्वतों के नाम हैं, माउंटेन्स हैं, वे सारे किस रूप में होते हैं बच्चे?
पुल्लिंग। जैसे कैलाश, हिमालय, शिवालिक, विंध्याचल, एल्प्स आदि। आल्प्स नहीं बोलना, हमने क्या बोलना? Alps, A L P S. सब बच्चे लिखो। कैलाश पर्वत बहुत ऊंचा पर्वत है। इसके अतिरिक्त जैसे मोटापा, चुनाव, सुन्नापन लिखा ना बेटा, यहाँ पर सूनापन कर लो, स को बड़ा ऊ, सूनापन, बचपन, डाकखाना, ममत्व, कूड़ा, सुनार, विचार, सज्जन, पवन आदि शब्द बेटा किसमें आते हैं? पुल्लिंग में। हाँ तो बच्चों, ये तो हुई पुल्लिंग रूप में वस्तुओं, स्थानों व भावों के शब्दों की बात। अब एक नज़र स्त्री रूप में आने वाली वस्तुओं, स्थानों व भावों के शब्दों पर भी डालते हैं। तो बेटा, जिस शब्द से स्त्री जाति का बोध होता है उसे हम क्या कहते हैं? स्त्री लिंग। हाँ तो बच्चों, अपनी बुक पर देखो, जितने भी नदियों के नाम हैं वे प्रायः स्त्रीलिंग रूप में ही प्रयुक्त होती हैं, जैसे गंगा, यमुना, सतलुज, ब्यास, कृष्णा, कावेरी, गोदावरी आदि। जैसे गंगा बहती है तो ये क्या हुआ? स्त्रीलिंग रूप। जितने भी भाषाओं, बोलियों और लिपियों के नाम हैं ये बेटा किसमें आते हैं? स्त्रीलिंग रूप में। जैसे hindi, अंग्रेजी, punjabi, तमिल, फारसी, चीनी, जापानी आदि। भोजपुरी, हरियाणवी, पहाड़ी, मारवाड़ी आदि। देवनागरी, गुरमुखी, रोमन, अरबी आदि। जैसे hindi और भोजपुरी बोली जाती है। हाँ तो बच्चों, शरीर के कुछ अंगों के नाम हैं जो प्रायः किसमें आते हैं? स्त्रीलिंग में। जैसे जीभ, उंगली, नाक, आंख आदि। जैसे जीभ जल गई तो ये कौन सा शब्द है? स्त्रीलिंग। हाँ तो बच्चों, जितने भी तिथियों के नाम हैं वे किसमें आती हैं? स्त्रीलिंग रूप में। जैसे अमावस्या, पूर्णिमा, एकादशी, प्रथमा आदि। एकादशी आई है तो एकादशी कौन सा शब्द हुआ? स्त्रीलिंग। हाँ तो बच्चों, जिन शब्दों का अंत बड़ी ई की मात्रा के साथ होता है वे इकारांत शब्द भी स्त्रीलिंग कहलाते हैं। जैसे गरीबी, अमीरी, मजदूरी, रोटी, चोटी, बेटी, ककड़ी, लौकी आदि। जैसे गरीबी में ही इंसान की परख होती है। इसके अतिरिक्त बड़ाई, थकावट, गुड़िया, डिबिया आदि शब्द किसमें आती हैं? स्त्रीलिंग रूप में। हाँ तो बच्चों, सब बच्चे घर से पाठ नौ लिंग दो बार रिवाइज करेंगे। धन्यवाद। Good bye.